नमस्कार किसान भाइयों, आज हम कैक्टस के बारे में जानेंगे। आप सभी को कैक्टस के बारे में पता ही होगा, लेकिन आज हम जो इस वीडियो में जानने वाले हैं तो जो ये कैक्टस है तो उसका हम चारे के लिए किस प्रकार यूज कर सकते हैं उस बारे में हम जानेंगे। अभी हम देख सकते हैं कि समर सीज़न में, गर्मियों में पानी की कमी हमें हर जगह दिखाई देती है और इसका सबसे बड़ा जो असर है वो हमें Dairy farming, गोट फार्मिंग इस पर दिखाई देता है। गर्मियों में या समर सीज़न में पानी कम होने के कारण हरे चारे की उपलब्धता कम होती जाती है और हरा चारा कम होने की वजह से Dairy farming में दूध, Milk प्रोडक्शन के ऊपर इसका इफ़ेक्ट पड़ता है। और गोट फार्मिंग या बकरी पालन में बकरियों को हरा चारा न मिलने की वजह से बकरियों की हेल्थ और बाकी बातों पर इसका बुरा असर हमें दिखाई देता है। तो अगर हमें गर्मियों में या जिन जगहों पर पानी की कमी है उस जगह पे हम चारे के लिए, हरे चारे के लिए कैक्टस एक अच्छा ऑप्शन मान सकते हैं। और इस कैक्टस में भी जिन कैक्टस के ऊपर कांटे नहीं है वो कैक्टस हम हरा चारे का कुछ पार्ट बोल के यूज़ कर सकते हैं। तो पहले हम ये जान लेते हैं कि ये जो बिना कांटे की कैक्टस की कुछ स्पीसीज है तो ये हम खिला सकते हैं क्या बकरियों को और गाय भैंसों को। तो हम ये बिल्कुल खिला सकते हैं। तकरीबन 25 से 30% तक पूरे चारे का 25 से 30% हम ये कैक्टस खिला सकते हैं। और उसकी वजह भी है, इनमें कुछ बहुत सारी अच्छी न्यूट्रिएंट्स है। जैसे कि अगर हम देखा जाए इनमें प्रोटीन का परसेंटेज जो है वो भी हमें अच्छे दिखाई देता है। वो भी तकरीबन हर एक वैरायटी में तकरीबन 5% से लेके 7% तक क्रूड प्रोटीन का प्रमाण इसमें देख 5 मिनट करें दिखाई देता है। और क्रूड फाइबर का परसेंटेज अगर देखें तो वो भी तकरीबन 10 से लेके 20% तक दिखाई देता है। और बाकी जो मिनरल्स है, जो खास करके Dairy farming गाय भैंस और बकरियों के लिए लगते हैं, जिनमें कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम, सोडियम इस तरह के मिनरल्स है, वो भी इसमें पाए जाते हैं। तो एक हरे चारे को ऑप्शन हम बोल सकते हैं। और हमें पता है कि बहुत सारे राज्य है जहाँ पर बरसात जो है वो कम गिरती है, जिसमें महाराष्ट्र है, राजस्थान है, गुजरात है, ऐसे बहुत सारे राज्य है जहाँ पे ज़मीन जो है वो भी उपजाऊ ज़मीन नहीं है। तो ऐसे जगह पे हम ये कैक्टस लगा सकते हैं। तो अभी हम देखते हैं कि ये कहाँ लगाना चाहिए, कब लगाना चाहिए और इसका प्रोडक्शन कैसे हम ले सकते हैं। तो ख़ास करके जो बंजर ज़मीन है, जहाँ पे पथराई ज़मीन है, उस टाइप की जहाँ पे हम कुछ और बाकी क्रॉप नहीं लेते, ऐसी जगह में हम ये कैक्टस का प्रोडक्शन ले सकते हैं। पुअर क्वालिटी की ज़मीन है, इसको अगर हमें लगाना है तो हमें अगर पूरे साल के बारे में अगर सोचे हम तो अक्टूबर नवंबर से लेके मार्च महीने तक हम इसका कल्टीवेशन कर सकते हैं या इसको लगा सकते हैं। अक्टूबर नवंबर से मार्च के बीच में अगर हम इसको लगाए तो यह अच्छे से उग सकता है। अब लगाने के लिए आपको पहले इस कैक्टस की जो स्पीसीज़ है वो आपको कहीं ना कहीं मिलनी चाहिए। तो कौन सा पार्ट आपको लगाना है, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं इसकी जो हरा पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, जो कि बड़े पत्ते की तरह दिख रहा है, वो आपको कट करना है और उसे हम जिस ज़मीन में लगाना चाहते हैं, जो कि बंजर उपजाऊ ज़मीन नहीं है, ऐसी ज़मीन में हमें वो तकरीबन 1/3 पार्ट उस ज़मीन में लगाना है और बाकी का बचा हुआ पार्ट ऊपर हमें रखना है। और जब लगाते हैं हम तो उसके बाद 8 से 10 दिन के बाद इसे पानी देना है और उसके बाद वो ज़मीन का पानी है और बहुत कम पानी के ऊपर यह कैक्टस बढ़ना शुरू हो जाता है। इसका प्रोडक्शन अगर हम देखें तो एक प्लांट लगाने के बाद ये तकरीबन 10-12 महीने में रेडी हो जाता है। अभी आपको यहाँ पे जो प्लांट दिख रहे हैं इस तरह ये बढ़ जाते हैं और एक साल के बाद तकरीबन हमें 10 से 15 किलो तक इससे हरा मटेरियल मिलता है। और जैसे जैसे इसकी उम्र बढ़ती है वैसे इसका प्रोडक्शन हमें ज़्यादा मिलता है। तकरीबन 20-30 किलो तक हरा मटेरियल हमें मिलता है। और जो हम ये चारे के लिए यूज़ कर रहे हैं तो हमें ध्यान रखना है कि जिन कैक्टस के ऊपर कांटे नहीं है वो वैरायटीज़ हमें ये चारे के लिए यूज़ करनी चाहिए। और खिलाते समय भी ध्यान ये रखना है कि 20 से 30% तक हम इसे खिला सकते हैं। और खिलाते समय हमें इसमें कट करके खिलाना है, छोटे छोटे टुकड़े करके इसे खिलाना है ताकि वो अच्छे से गाय भैंस या बकरियों द्वारा खा लिए जाए। तो इस तरह से जो वैरायटीज़ fodder या चारे के लिए अच्छी है वो वैरायटीज़ आप अपने इसमें खेती में लगा के, जहाँ पे पानी की उपलब्धता बहुत कम है वहाँ पे हम लगा के ये अच्छा चारा बोल के इसे हम यूज़ कर सकते हैं। Thank you.